हेलो हेलो वीडियो देखने वालो आपका भाई दिली से पहुंच गया है पूने और पूने में मैं आपको इस वीडियो में दिखाने वाला हूँ पांच ऐसी जगाएं जहां पांच ऐसी जगाएं जहां पर आपको लाइफ में एक बार आकर खाना बनता ही बनता है जिहां आउटलेट के नाम पे बहुत सारे लीगल कॉंट्रोवर्सी हैं लेकिन आज की डेट में इस जगा का नाम है बर्गर इनके दो-तीन आउटलेट्स हैं पूने में हम आए हैं कोरेगाओं पार्क में और इनके यहाँ पर मिलते हैं आइकॉनिक चिकन बर्गर्स एंड वेज बर्गर्स अभी आपको मेरे आसपार टेबल खाली रिख रहे हैं क्योंकि सुबा साड़े ग्यारा बजी आउटलेट खुलता है लेकिन अभी थोड़ी देर में यहाँ पर मारो मारो हो जाएगी इसी भीड ऐसा दिवानापन मैं इतनी जगाओं पर खुआ हूँ मैंने बर्गर के लिए कहीं नहीं देखा और अगर आप पुने आते हैं या पुने के रहने वाले हैं यहाँ कभी बर्गर नहीं खाए तो जिन्दगी रहते एक पर यहाँ के बर्गर शुरूँ है अब आप जया यहाँ थिए अटेल पर अपर्षाप यहाँ यहां पर आप आप अपने टेबल पे बैट आटेए उर आपको अवास मारी जाएगी जब आपका ओउर रेडी है तो लेजे पेश है इनका पूड मेन्यु यहाँ पर एकिन बर्गर में वराइटी मिनी चिकन बर वेजितरियन के लिए यहां पर बहुत कुछ है वेजबर्गर जाए बगारा है बहुत कुछ है और रिंक्स भी यहां पर कोड रिंक है आइस टी है थे फ्लेवर्ड मिल्क है कोल कॉफी सब एक सब्सक्राइब करते हैं और उल्लासनगर पूने में जॉब करते हैं फूरे अटो वाले भीया हैं तो में पूरे फूरे के दर्शन करवा रहे हैं तो अमारे बहुत आपको तिखा देता हूं यहां कि क्या है यह आइक ऑनिक पर जब यह 140 रुपे का चिकन बर्गर है यहां का यह देखिए 140 रुपे का चिकन बर्गर और परावर में 100 रुपे का वेज बर्गर है इनका यह देखिए यह 100 रुपे का है साइस देखिए दोनों बर्गर के यह देखिए तो प्रवीन भाई हमारे नॉन वेजटेरियन है तो उनको वेज लो भईया उठाओ प्रवीन भाई भी उनके नमारदाद आये क्या मारो मार लगी हुए कितनी भीड है यहां पर हम प्रमीशनली ने आएदे शूट का और जैसे कि मैंने आपको लिखाया यह हाथ मूं गंदे होने वाले हैं तो उसके लिए तयार हो जाए और मैं पहले ही सौरी बोल देता हूं साजन जी चको फटे हैं आपको चिकन पैटी दिखाते हैं यह कोई रेडिमेट चिकन पैटी नहीं होती है इनकी इन हाउस चिकन पैटी है बाहर से देगे सूपर क्रिस्प है अंदर रेगी बड़ी आज़ा है कर्या है यह वेज में सिमिलर है अंकर जो मतर गर और इसकी भी पील आ रही है जो कृष्पीनेस है इसी कहीं मणाख विर जो भला है भारें उव्यक्षी करें एक उसमें विर्ट में आय देखना यह इसने जगा इतनी ज्यादा पॉपलर है सुभे हम 11 वजय इसलिया आये हैं ताकि हमुट कर सकें साड़े 11 वजय ही गोलता है और यहां मारो मार ओप होती है मुझे लगता है कि 12 बजे थाक यहां पर थावर थीड लगने का है कुने में मिसल आपको मिस नहीं करना यहां पर बहुत ही आइकॉनिक भूट सारे ब्रैंड बन चुके हैं बहुत सारे रेस्टूरेंट हैं बहुत सारी चोटे-चोटे धावा टाइपस हैं लेकिन पूने में मिस्सल आपको मिस्स नहीं करना और ऐसा ही एक बड़ा ही फेमस आउटलेट है जिसका नाम है कटाकेर हम वह जाए हैं मिस्सल पाओ आईए आपको दिकाएं इस वक हम पूने की धोले पाटिल रोड़ पर हैं यहाँ पर इनका एक आउटलेट है बाकि सबसे प्रभात रोड पे सबसे पुराना इनका आउटलेट है आईए इनका मिसल का देखते हैं और यह बताते हैं वाई यह क्यों इतना पेमत है पेशन का पूड मेन्यू जो मिसल का एवरेज प्राइस है वो 90 रुपीज का है पैकिंग करवाते हैं तो 100 रुपे है और जो चीस मिसल है वो 120 रुपे का है जो लोग प्याज नहीं खाते उनके लिए जैन मिसल भी है यहां पर और बराबर में यह देख रहा था तो मैंने कर दो कर दो कर दो कर दो है तो हमने अपने लिए मेडियों वाला मिसल मंगवाया है जो मेडियों स्पाइसी रहता है तो निमूने चोड़ने पर ले चोड़ना और यह देके साथ में अपने हिसाब से अगर आपका मन है तो यह देखिए कि उपर से आप अलग से भी डाल सकते हैं वैसे अलड़ी अंदर डला होता है शुरू करें जी यह देखिए इसमें क्या-क्या है यह देखिए सबसे पहले नीचे देखिए नमगीन मुझे काफी दिख रहा है स्प्राउट्स नजर आये मुझे और पोहा बना हुआ है पोहा डालके स्प्राउट्स डालके यह आलू है आलू है आलू है और प्याज भी है चलो रही शुरू करो यह लाल रंका है लाल अरी मिर्च भी मिच्सल खाया था इसका एक separate video आयेगा चलो जी शुरू करो प्रवीन भी आहाँ करो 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 लाओ जी मैं बनाता हूं आता हूं वह बाइट सबसे पहले यह तो शरम कर रहे है इसमें वैसे तीखा परी ज्यादा होती है मीडियम में काम होती है यहां पर लोग ताक कहते हैं महाराश्ट्रा में तहीं चार्च केते हैं यहां पर ताक के मगगा है मुझे अच्छा लगा यह इसका पाइस जरूर मीडियम है एक धिट जरूर करता है जुबान पर लेकिन फ्लेवरफुल स्पाइस है यह लाल मिर्च से बना हुआ है यहां पर पुने आओगे तो हरी मिर्च वाले भी आपको मिलेंगे हरी मिर्च वाले रेर है जो बहुत पुराने होते हैं वो हरी मिर्च से बनाते हैं मोस्ति आपको यही मिलती है तरी के साथ और अगर आप ऊपर थोड़ा फोकस करें तो लिखा हुआ है काका थोड़ी एक्स्टा तरी द्याना मतब इट्सर रिक्वेस्टिंग और प्लीज गिव मी एक्स्टा तरी तीसरी चीज जो पुने में आके आपको मिस नहीं करनी एक बार जरूर खाना है वो है यहां का वड़ा पाओ माराश्टर आओ मुंबई तो लोग वड़ा पाओ के लिए फेमस हैं पुने में भी अपने कुछी कदमों की दूरी पे इनका रेट्रेंट भी है टेकवे काइंड आउटलेट है वहां पर भी आप फूर एंजॉय कर सकते हैं चलिए इनका वड़ा पाओ देखते हैं कि क्यों है यह स्पेशल लेगे आप बंद का साइज काफी डीसेंट है और बराबर में वड़ा का स कि आपको लुक और फील दिखाते हैं यह रेकिए यह रेकिए यह रेकिए यह रेकिए बड़ा रहता है यह रेकिए चप्टा है ऐसे यह रेकिए चप्टा है पोल नहीं है चप्टा रहता है चलिए इसको टेस करते हैं चलो साजन वेजी चीर्ज सबसे वैली जी तो इसमें यूनीकनेस है इसमें यह एक हलकी जी मीडी चटनी यूज़ कर रहे हैं मीडी चटनी जब आपके वड़ा के साथ टच करती है और आपके जुबान बिढाती है तो एक बहुत बढ़िया फ्लेवर बना गए देती है यह स्पाइसी वाली नहीं है ह अरी चटनी ज़रूर लगाई है इनोंने लेकिन वह ज्यादा स्पाइटी नहीं है जो मीठे का टच है वह सही फ्लेवर देता है आप थोड़ा सब पुदीना भी यूज करते हैं ताकि उसका थोड़ा फ्लेवर आजाए आपको तीखी नहीं लगेगी वह आपको आते रहते हैं कि जब तक यह लाइफ है लाइफ में एक बार आपे आपने बड़ा पाऊ के बड़ा पाऊ पूने में जरूर था नंबर चार है पूने की यहां की पेक्री जी हां यहां पर बहुत बेक्री आइटम्स आइकॉनिक मानी जाती है और ऐसे में ही एक आइकॉनिक बेक्री की दुकान का नाम है कयानी बेकरी, जो मेरे पीछे आपको देख रही होगी, संडे ये क्लोज रहती है, यहां के एगलेस और एग वाली बिस्किट्स बेकरी आइटम्स बहुती लाजवाब है, इनका जो केक है, होट सेलिंग है, इनकी नान खटाई होट सेलिंग है, और मैंने अ और नमबर पांच पे हैं कुने के कैफे, जी हां इरानी कैफे हो या पार्सी कम्मुनिटी दवारा रन किये जारे कैफे, पुने आओ तो इन कैफे का एक्सपिरेंस जरूर करो, और मैं आया हूँ, यहां के सबसे आइकॉनिक इरानी कैफे में और यहां चाय पीएंगे, और बड़ा कुछ आई अंदर लेजे फूड हमारे टेबल पर सब हो चुका है यहां इरानी कैफे आओ तो इनका एक आपने यह पन मसका मिस नहीं करना मक्खन लगा के यह सब की गई है इनकी उसके साथ जो चाय है नॉर्मल चाय वो मिस नहीं करनी यहां पर इरानी कैफे आओ तो इनकी एक्स की आइटम्स बहुत सही है हमने अपने लिए मसाला प्रेंच टोस बनवाया इसना लूप और फील देखिए और यहां की आइकॉनिक आडी स्प्रेंग यह भी यहां की लाजवाब है इरानी कैफे आओ तो यह चीजे मिस नहीं करनी एक्स की और भी बहुत सारी हम पे वराइटी मिलती है मिस नहीं करनी टेस्ट करते हैं जी सबसे पहले चीर स्वीर जी मदा आया ना आप तो वेजिटेरियन हो बन मसका और लेट मी ट्राइ फ्रेंच टोस्ट पिना कैचप की देखते हैं बड़ी है मदा आया यहां पर जितने भी दूसरे कैफेज हैं या जो कैफेज हैं पार्सी के दुवारा रन के जारे हैं उनसे अगर कंपेर करो तो यहां हर चीज़ की प्राइजिंग उससे ज्यादा है उससाब से क्वालिटी भी जो बन मस्का मैंने यहां पर खाया है और को इरानी कैफे या बार्सी कैफे में शायद ना मिला हो यह हमेशा की मेरी ट्राइज है आज आडीस के साथ हो गई वैसे चाय के साथ होती है यह देखिए यहां पर पूने में महुत जगाओं पर बन मस् बोखते है क साथ रेकश पाटिज को है कि मिलावत नहीं हो प्रोपर अमूल कंपनी का मकन लग रहा जो भी है मकन बिलकुल प्रोपर है को विक्सिỉंग नहीं नहीं है को दूसरे डाइक का मख़न नहीं है और जो इनका बन है बहुत सॉफ्ट है बन मसका हो साथ में गरम गरम चाय हो लाइफ सेट है और यह थी पांच ऐसी फूड और जगाएं जो लाइफ रहते एक बर आपको ज़रूर ट्राय करनी चाहिए अगर आप मेरे जैसे फूड है आपको यह वीडियो पसंद आया होगा उने से आने वाले दिनों में आपको और कोई शानदार स्ट्रीट फूड देखने को मिलेगा हमारे भूकासांड चैनल के यूटूब चैनल पर और फेस्बूक पेज पर साथ में इंस्ट्राग्राम पर बने रही है हमारे साथ थैंक्यों फॉर वाचिंग बबाई